Hello student, my name is Raj Chhetri और मैं आप सभी लोगों को मेरे अपने चैनल Inceptions COACHING INSTITUTE पे स्वागत करता हूँ। आज हम लोग सिंप्लीफिकेशंस का Part-6 कवर करने वाले हैं, जिसमें हम लोग सीखने वाले हैं questions based on square root, अर्थात वर्गमूल के ऊपर बेस वो सारे क्वेश्चंस जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। और ये जो वीडियो होने वाला है ये हर एक एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशंस को और लेते हैं आज के सेशंस का सबसे पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 1। देखिए निकालना हम लोग को क्या, the value of root over eighty minus root over one hundred twelve divided by root over forty five minus root over sixty three. ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग क्या करते, यहाँ से रूट ओवर एट्टी को सिंप्लीफाई करते। रूट ओवर एट्टी का मतलब क्या होता है, ये मैंने इसके आगे वाले वीडियो में मैंने आप लोगों को बता दिया है इसको कैसे सिंप्लीफाई करना होता है। देखिए हम लोग इसको इस प्रकार से ब्रेक करेंगे कि एक बड़ा वाला नंबर परफेक्ट स्क्वायर होना चाहिए और दूसरा नंबर ना हो तो भी चलेगा, ठीक है ना। अब देखिए जो 16 है ना, रूट ओवर 16, इसको हम लोग लिख सकते हैं फोर रूट फाइव के टर्म में, यानी कि ये जो वैल्यू आएगा फोर रूट फाइव के बराबर आएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट हम लोग के पास में वन हंड्रेड ट्वेल्व रूट ओवर, ठीक है ना। तो वन हंड्रेड ट्वेल्व को हम लोग कैसे लिखते हैं, देखिए इसको लिख सकते हैं हम लोग इस प्रकार से सिक्सटीन इंटू सेवन के फॉर्म में, सिक्सटीन इंटू सेवन, बस एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर, नंबर आप लोग को ढूंढना होगा। जैसे 16 एक परफेक्ट स्क्वायर है किसका, 4 का, तो ये बन जाएगा आपका फोर रूट सेवन। बात आई समझ में। चलिए नीचे देखते हैं क्या हम लोग के पास में root forty five, root forty five को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, रूट फोर्टी फाइव को हम लोग लिख सकते हैं नाइन इंटू फाइव के फॉर्म में। देखिए root over nine into five, ये बन जाएगा आपका थ्री रूट फाइव। बात क्लियर है ना, three root five. Next minus से हम लोग को क्या करना है, देखिए रूट ओवर सिक्सटी थ्री, ये होता है आपका नाइन इंटू सेवन है या नहीं बताइए, root over nine into seven, nine का मतलब होता है थ्री रूट सेवन। बात आई समझ में। देखिए यदि यहाँ से मैं कॉमन निकाल दूँ फोर, फोर कॉमन निकालने पर अंदर, अ, ऊपर ही बचेगा क्या, root five minus root seven. बात क्लियर है। नीचे क्या होगा देखिए थ्री कॉमन निकालने पर यहाँ पर बचेगा नीचे five root five minus root seven. क्या बात क्लियर है यहाँ तक। चलिए अब देखिए इससे ये कैंसिल हो जाएगा और हम लोग के पास में बचेगा केवल फोर बाई थ्री, जिसका मतलब होता है वन वन बाई थ्री, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2 देखिए यहाँ पर हम लोग के पास में रूट ओवर फिफ्टी फोर, और ये मैंने आप लोग को इसके आगे वाले वीडियो में बता दिया है कैसे निकालना होता है। रूट ओवर फिफ्टी फोर को हम लोग इस प्रकार से लिख सकते हैं, देखिए नाइन इंटू सिक्स के फॉर्म में, नाइन एक परफेक्ट स्क्वायर है थ्री का, तो हम लोग इसको लिखेंगे two into three root six. बात क्लियर है। नेक्स्ट देखिए माइनस सिक्स, ये है आपका root two by root three, हम लोग लिखेंगे इसको इस प्रकार से root two by root three के फॉर्म में लिखेंगे, ठीक है ना। और ये जो रूट ओवर नाइन्टी सिक्स है इसको हम लोग लिख सकते हैं इस प्रकार से, देखिए सिक्सटीन इंटू सिक्स के फॉर्म में, ठीक है ना। Sixteen into six, six, sixteen है आपका फोर का स्क्वायर, तो ये बन जाएगा आपका four root six, bracket close कर देंगे। अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे, देखिए क्या करना होता है। टू इंटू थ्री ये होगा आपका सिक्स रूट सिक्स, ठीक है ना।
अब देखिए यदि मैं रूट थ्री से सिक्स को डिवाइड करूँ, देखिए रूट थ्री से सिक्स को डिवाइड करना है, रूट थ्री से सिक्स को डिवाइड कर सकते हैं ना, कैसे डिवाइड करेंगे, देखिए हम लोग ऊपर नीचे रूट थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है ना। ऊपर नीचे रूट थ्री से मल्टीप्लाई करने पर देखिए नीचे root three into root three ये थ्री बन जाएगा, और थ्री से सिक्स को दो बार कैंसिल होगा। बात ही समझ में नहीं कि टू रूट थ्री टाइम जाएगा, ये कितना बार जाएगा, टू रूट थ्री टाइम, और two root three into root two ये बन जाएगा आपका two into root three into root two बन जाएगा आपका रूट सिक्स, माइनस करना हम लोग को फोर रूट सिक्स के साथ में। बात क्लियर है। चलिए अब इसको सिंप्लीफाई कीजिए, इसको सॉल्व कीजिए तो देखिए क्या आंसर आएगा। ये तो बनेगा आपका सिक्स रूट सिक्स, ठीक है ना, सिक्स रूट सिक्स माइनस करना है क्या, two root six minus four root six, ये भी आज आ जाएगा आपका सिक्स रूट सिक्स के बराबर, ठीक है ना। और six root six minus six root six ये आ जाएगा आपका जीरो के बराबर, यानी कि इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, जो कि जीरो के बराबर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर थ्री में देखिए हम लोग को निकालना है क्या, square root of zero point seven five whole cube divided by one minus zero point seven five. Zero point seven five plus zero point seven five का होल स्क्वायर है, यहाँ पर प्लस वन है। चलिए इसको सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। आप लोग इसको इजीली कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि इस क्वेश्चन को नहीं कर सकते, बहुत ही सिंपल है, बस हम लोग को आइडेंटिटी सेट करना है। यदि आप लोग चाहो तो आप लोग दूसरे प्रकार से भी इसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं, ठीक है ना। मैं यहाँ पर आइडेंटिटी सेट करने की कोशिश करूँगा। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है वन, ये जो वन है ना इसको मैंने थोड़ी देर के लिए मान लिया ये ए के बराबर है, ठीक है। और जो जीरो पॉइंट सेवन फाइव है, जीरो पॉइंट सेवन फाइव है, इसको मैंने मान लिया बी के बराबर, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर क्या होगा, ऊपर बनेगा आपका बी का क्यूब, जीरो पॉइंट सेवन फाइव तो बी के बराबर माना है मैंने, और नीचे बनेगा आपका ये है ए और बनेगा ए माइनस बी। बात क्लियर है। चलिए अब इसको देखते, यहाँ पर देखिए यदि मैं इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दूं, ठीक है ना, ए और बी को मल्टीप्लाई कर दूं, यानी कि वन और जीरो पॉइंट सेवन फाइव को मल्टीप्लाई कर दूं, वन और जीरो पॉइंट सेवन फाइव को मल्टीप्लाई कर दूं, तो ये कितना आएगा, ये तो आएगा जीरो पॉइंट सेवन फाइव। इसका मतलब ये जीरो पॉइंट सेवन फाइव जो है ना ये है आपका A plus B, sorry A B, क्या है ये ए बी है, ए इंटू बी है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है क्या, जीरो पॉइंट सेवन फाइव का स्क्वायर, जीरो पॉइंट सेवन फाइव का स्क्वायर होगा आपका बी स्क्वायर, किसके बराबर, बी स्क्वायर के बराबर। और ये जो वन लिखा है ना, वन है आपका ए का स्क्वायर, क्या है, ए स्क्वायर है। बात आई समझ में। चलिए अब देखिए ये हो गया हम लोग के पास में आइडेंटिटी, ठीक है। अब इस चीज़ को ध्यान से देखना, हम लोग को ना एक फॉर्मूला पता है कि ये जो A cube minus B cube होता है ना, A cube minus B cube, क्या आप लोग को ये आइडेंटिटी पता है, A cube minus B cube, ये होता है आपका ए माइनस बी A square plus A B plus B square, ठीक है ना। ये देखिए, ये जो यहाँ पर हम लोग को दिख रहा है ना, ये वाला आइडेंटिटी हम लोग को कहाँ पर मिलता है, ये हम लोग को मिलता है कहाँ पर, A cube minus B cube में, ठीक है ना। लेकिन ये A cube minus B cube तभी बनेगा जब हम लोग इसको ऊपर नीचे किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, ए माइनस बी से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। मैंने ऊपर भी और नीचे भी किससे मल्टीप्लाई कर दिया, ए माइनस बी से मल्टीप्लाई कर दिया, तो आपका ये आइडेंटिटी बनने वाला है। बात क्लियर है ना। चलिए अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं। देखिए यहाँ पर ऊपर में हम लोग के पास में B cube divided by A minus B, और हम लोग को प्लस करना है किसके साथ में, देखिए ये है आपका A B plus B square plus A square into A minus B बनता है आपका A cube minus B cube, A cube minus B cube है। बात क्लियर है। डिवाइड करना है किससे, ए माइनस बी से। यदि मैं यहाँ पर एलसीएम ले लूँ ए माइनस बी का, तो देखिए ये ए माइनस बी है। बात क्लियर है। अब देखिए ए माइनस बी तो एलसीएम होगा आपका, और यहाँ पर बचेगा क्या आपका बी क्यूब प्लस ये होगा आपका ए क्यूब। बस आइडेंटिटी सेट करना है, कुछ भी नहीं है क्वेश्चन में। देखिए अगर आइडेंटिटी आप लोग को आता है ना, इतना सब लिखने की जरूरत ही नहीं है, सीधा सीधा आप लोग आंसर बोल सकते हैं। ए क्यूब का मतलब होगा आपका ए बराबर है वन, तो ये वन का क्यूब वन ही बनेगा। बात आई समझ में ऊपर में, ठीक है। अब देखिए नीचे क्या है, A minus B, A minus B का मतलब होगा आपका वन, ए मतलब है आपका वन और बी मतलब है आपका zero point seven five, zero point seven five, ठीक है ना। और one minus zero point seven five बनेगा आपका जीरो पॉइंट टू फाइव के बराबर। बात क्लियर है। चलिए यदि मैं यहाँ से जीरो पॉइंट को हटा दूँ इस प्रकार से, पॉइंट को यहाँ से मैं हटा दूँ तो ऊपर दो जीरो बनेगा, और इससे इसको यदि मैं भाग कर दूँ तो ये आ जाएगा आपका चार के बराबर। किसके बराबर, चार के बराबर। अब हम लोग से क्वेश्चन ने क्या पूछा है, स्क्वायर रूट, ठीक है ना। अब स्क्वायर रूट किसका, चार का, यानी कि हम लोग को चाहिए फोर का स्क्वायर रूट, ठीक है ना। ये फोर का स्क्वायर रूट चाहिए, तो फोर का स्क्वायर रूट क्या बनेगा, दो के बराबर बनेगा। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा आपका, ऑप्शन नंबर बी, यानी कि दो, ठीक है। चलिए यदि आप लोग को समझ में नहीं आया तो आप लोग एक बार वीडियो को रिपीट करके देख लीजिए, समझ में आ जाएगा। चलिए आगे बढ़ते देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए हम लोग को क्वेश्चन नंबर चार में लिखा है क्या, हम लोग को फाइंड करना है यहाँ पर स्क्वायर रूट और हम लोग को सिंप्लीफाई करना है, ठीक है ना। तो सिंप्लीफाई करना है इस वाले क्वेश्चंस का, तो इस वाले क्वेश्चंस को सिंप्लीफाई करने के लिए सबसे पहले हम लोग को जानना होगा ये जो A plus B whole square और जो A minus B whole square है ना, इसका फॉर्मूला क्या है। यदि आप लोग को ये फॉर्मूला आता है ना तो आप लोग इजीली इस क्वेश्चन को कर देंगे, ठीक है। तो A plus B whole square होता है आपका A square plus two A B plus B square. आप लोग को ये बेसिक फॉर्मूला तो आना चाहिए, क्योंकि इसी फॉर्मूले के ऊपर बेसिक क्वेश्चंस बनाया जाता है इस स्क्वायर रूट में, ठीक है ना। अब देखिए A minus B whole square ये होगा आपका A square minus two A B plus B square. बस यदि आप लोग को ये आता हो तो फिर आप लोग इस क्वेश्चन को ईजिली कर देंगे। चलिए हम लोग को क्या चाहिए, देखिए A square plus two A B plus B square, A square minus two A B plus B square. बात क्लियर है ना। चलिए अब मैं आप लोग को बताता हूँ कि इस प्रकार के क्वेश्चंस को हम लोग कैसे सिंप्लीफाई करते हैं। आप लोग इस फॉर्मूले को लिख लीजिए और देखिए यहाँ पर मैं आप लोग को एक दो कंसेप्ट बताऊंगा, फिर उसके बाद में आप लोग को खुद से करना है इस क्वेश्चंस को, ठीक है ना। अब देखिए सबसे पहले हम लोग को स्क्वायर रूट निकालना है इसका, ठीक है। Eight plus two under root fifteen है और रूट ओवर है, ठीक है ना। अब सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि इस अंदर वाले जो हम लोग के पास में फिफ्टीन है ना, इस फिफ्टीन को हम लोग इस प्रकार से ब्रेक करेंगे कि इस प्रकार से ब्रेक करेंगे कि जो प्रोडक्ट आएगा ना, प्रोडक्ट यानी कि दोनों को गुना करने पर कितना आना चाहिए, दोनों को गुना करने पर यानी कि दो नंबर हम लोग इस प्रकार से सोचेंगे कि उनका जो प्रोडक्ट होगा वो प्रोडक्ट फिफ्टीन के बराबर होगा, ठीक है ना। और जो सम आएगा ना, सम, वो सम किसके बराबर होना चाहिए, इस वाले आठ के बराबर। बात क्लियर, सम क्या होना चाहिए, आठ। तो हम लोग दो ऐसा नंबर सोचेंगे जिसको मल्टीप्लाई करने पर क्या आता हो, फिफ्टीन आता हो, और जोड़ने पर क्या आता हो, एट आता हो। हो सकता है यहाँ पर साइन माइनस में भी हो, प्लस के बदले यहाँ पर माइनस भी हो सकता है, इससे कोई मतलब नहीं रखता। हम लोग सीधा क्या करेंगे, इसको चेक करेंगे। मल्टीप्लाई करने पर फिफ्टीन आना चाहिए, जोड़ने पर क्या आना चाहिए आपका एट आना चाहिए। बात आई समझ में, यानी कि सम कितना आना चाहिए, एट आना चाहिए। तो हम लोग ऐसा नंबर सोचेंगे, देखिए तो हम लोग को समझ में आ जाएगा कि ये एक तो होगा आपका फाइव, दूसरा होगा क्या थ्री, ठीक है ना। फाइव इंटू थ्री क्या होगा फिफ्टीन, और फाइव और थ्री को जोड़ने पर क्या होगा एट होगा। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर बनेगा वो बनेगा आपका, अब देखिए इसके ऊपर केवल रूट लगा देना है, five root five plus root three, ठीक है ना। Root five plus root three ही इस क्वेश्चन का क्या होगा आंसर होगा। लेकिन हम लोग को पता है कि ये root five plus root three का स्क्वायर है। बात है समझ में, ये जो eight plus two root fifteen है ना, ये root five plus root three का होल स्क्वायर है। अब देखिए कैसे, यदि मैं इसको सिंप्लीफाई कर दूँ ना, यहाँ पर एक समझा रहा हूँ फिर उसके बाद में मैं कुछ समझाने वाला नहीं हूँ, डायरेक्टली करके दिखाऊंगा। देखिए यदि मैं इसको a plus b whole square के टर्म में ब्रेक करूँ तो ये बन जाएगा ए का स्क्वायर, रूट फाइव का स्क्वायर, ए स्क्वायर मतलब रूट फाइव का स्क्वायर, ये ए और ये बी है। देखिए ए स्क्वायर मीन्स रूट फाइव का स्क्वायर, ये फाइव बन जाएगा, plus b square means root three का square three, plus two a b means two, root five into root three, ये बन जाएगा आपका रूट फिफ्टीन। बात क्लियर है। अब देखिए हम लोग के पास में क्या आया निकल के, eight plus two root fifteen है। क्लियर है ना। अब कैसे आया समझ में आ गया होगा कि eight plus two root fifteen इन लोगों ने कैसे लिखा है, ठीक है ना। तो अब देखिए मैं इसको मिटा दे रहा हूँ, ये ऐसे आता है और हम लोग को यहाँ पर ना निकालना है स्क्वायर रूट, ठीक है ना। स्क्वायर रूट निकालना है, ऊपर में लगा हुआ है देखिए स्क्वायर रूट, तो हम लोग स्क्वायर से स्क्वायर रूट को खत्म कर देंगे और हम लोग के पास में आंसर बचेगा क्या, root five plus root three. बात क्लियर है ना। इसका मतलब ये जो क्वेश्चन दिया हम लोग को सिंप्लीफाई करने के लिए, इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका root five plus root three, ठीक है। अब देखिए ठीक इसी प्रकार से इस क्वेश्चन को सिंप्लीफाई करेंगे तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग दो ऐसे नंबर को ढूंढेंगे जिसको मल्टीप्लाई करने पर थर्टी फाइव आता हो और जोड़ने पर क्या आता हो, ट्वेल्व आता हो। तो आप लोग बोलेंगे सर जी एक नंबर तो होगा सेवन और दूसरा नंबर होगा फाइव, ठीक है। Seven into five thirty five, seven plus five twelve, ठीक। चलिए तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आएगा वो क्या आएगा, root seven plus root five, यानी कि जो आंसर होगा वो root seven plus root five होगा। बात क्लियर है ना, क्योंकि हम लोग को पता है स्क्वायर से क्या होता है, स्क्वायर रूट कैंसिल होता है। क्लियर। चलिए अब इस क्वेश्चन को देखिए, क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या लिखा हुआ है, हम लोग को निकालना है root over seven plus four root three. अब देखिए यहाँ पर ना हम लोग को चाहिए टू ए बी, क्या चाहिए, टू ए बी। बात क्लियर है, टू ए बी चाहिए हम लोग को। देखिए अब यहाँ पर टू ए बी लाने के लिए हम लोग इसको इस फोर को ना इस प्रकार से लिख सकते हैं। देखिए मुझको चाहिए यहाँ पर टू, क्योंकि हम लोग को पता है A square plus two A B plus B square होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग को फोर नहीं चाहिए, यहाँ पर हम लोग को क्या चाहिए, टू चाहिए। तो हम लोग क्या करेंगे, फोर को इस प्रकार से ब्रेक करेंगे। देखिए फोर का मतलब होता है टू इंटू टू, होता है या नहीं होता है बताइए। यहाँ से एक टू तो हम लोग बाहर ही रखेंगे और इस टू को अंदर लेके जाएंगे तो ये बनेगा क्या, फोर, ठीक। तो ये फोर इंटू क्या बनेगा, थ्री। बस आप लोग को ना बाहर केवल टू रखना है, क्लियर है। चलिए इसको देखिए ध्यान से, तो ये फोर थ्री जो क्या होगा, ट्वेल्व। तो एक्चुअल में जो आपका क्वेश्चन था ना, क्वेश्चन ये था, देखिए टू रूट ट्वेल्व था। बात है समझ में, यहाँ पर हमेशा आप लोग को टू चाहिए। अब हम लोग इस टाइप के क्वेश्चंस को डायरेक्टली करने वाले, देखिए हम लोग को चाहिए दो नंबर जो कि जिसका प्रोडक्ट क्या होगा, ट्वेल्व होगा और सम क्या होगा, सेवन होगा। तो आप लोग बोलेंगे सर एक नंबर तो होगा आपका फोर और दूसरा नंबर क्या होगा, थ्री, और फोर इंटू थ्री क्या होगा, ट्वेल्व, और फोर प्लस थ्री क्या होगा, सेवन। तो हमारा जो आंसर आएगा वो क्या आएगा, root four plus root three. यानी कि ये जो क्वेश्चन दिख रहा है ना यहाँ पर, इस क्वेश्चन का स्क्वायर रूट क्या होगा, root four plus root three, यानी कि जो आंसर आएगा रूट फोर का मतलब होगा आपका two, two plus root three इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। बात आई समझ में, ठीक है। सब चलिए अब इसी प्रकार से क्वेश्चन नंबर फोर को देखते हैं, ध्यान से देखना है। प्रोडक्ट क्या आना चाहिए, थ्री, क्योंकि बाहर तो टू सही है। अब देखिए थ्री और वन, थ्री इंटू वन क्या होगा, three, three plus one four. इसका मतलब जो क्वेश्चन का आंसर आएगा वो क्या आएगा, root three plus root one, यानी कि इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका रूट थ्री प्लस वन का होल स्क्वायर। बात आई समझ में, स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल, तो आंसर आ जाएगा रूट थ्री प्लस वन। अब इस क्वेश्चन को देखिए ध्यान से, और इसी क्वेश्चन को बेस मानते हुए हम लोग आगे आने वाले जो एग्जाम में जितने भी क्वेश्चंस बनाए जाते हैं उन सारे क्वेश्चनों को करने वाले। देखिए यहाँ, यहाँ पर हम लोग के पास में देखिए यहाँ पर है हम लोग के पास में टू रूट सिक्स, ठीक है ना। अब रूट सिक्स को देखते हैं, इस प्रकार से ब्रेक करते हैं कि प्रोडक्ट सिक्स हो और सम क्या हो फाइव के बराबर, ठीक है। तो थ्री और टू, तो आंसर क्या होगा root three plus root two. बात क्लियर है ना। चलिए अब इसको देखते हैं, हम लोग दो नंबर लेंगे जिसको मल्टीप्लाई करने पर क्या आएगा थर्टी, और जोड़ने पर क्या आएगा, जोड़ने या घटाने पर हो सकता है यहाँ पर आपका आपको माइनस में दे दिया जाए, लेकिन घबराना नहीं है, बस आप लोगों को क्या करना है साइन को चेंज करना है और लिख देना है, ठीक है ना। जैसे यहाँ पर देखिए ये क्या होगा आपका रूट सिक्स और रूट फाइव, यानी कि six into five thirty, six plus five two eleven, ठीक है ना। तो ये आपका बन जाएगा क्या root six plus root five का होल स्क्वायर हो गया, यानी कि आंसर क्या आ जाएगा root six plus root five. अब देखिए काश यहाँ पर इस, ये ना ये ऐसे होता, माइनस में होता eleven minus two root thirty, ये इस प्रकार से लिखा होता तो हम लोग का आंसर होता क्या माइनस में होता six root six minus root five. बात आई समझ में। चलिए अब इस क्वेश्चन को सिंप्लीफाई कीजिए आप लोग एक बार खुद से। आप लोग कैसे सिंप्लीफाई करेंगे, देखिए हम लोग को ना बाहर चाहिए टू, तो बाहर टू चाहिए तो हम लोग क्या करेंगे, देखिए टू को बाहर लाएंगे हम लोग, क्योंकि टू ए बी हम लोग को चाहिए, ठीक है ना। तो टू लाने के लिए हम लोग बाहर टू लाने के लिए इस 84 को ना हम लोग इस प्रकार से लिखेंगे। देखिए 84 का मतलब होता है फोर इंटू ट्वेंटी वन, हम लोग को पता है ये जो फोर है ना, ये फोर का स्क्वायर रूट क्या होता है टू, ठीक है ना। इसलिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा, इसको फोर के फॉर्म में ब्रेक करना पड़ेगा। तो अंदर में क्या बचेगा ट्वेंटी वन। अब हम लोग लेंगे दो नंबर इस प्रकार से कि जोड़ने पर क्या आना चाहिए टेन और मल्टीप्लाई करने पर ट्वेंटी वन, तो एक सेवन होगा, दूसरा क्या होगा थ्री, तो क्या बन जाएगा root seven plus root three, इस क्वेश्चन का आंसर। बात आई समझ में। चलिए अब इसको देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट को देखिए ध्यान से क्या लिखा हुआ है। क्या हम लोग इसको इस प्रकार से लिख सकते हैं रूट फाइव प्लस, अब देखिए मैं यहाँ से टू को निकाल रहा हूँ, ठीक है, बाहर टू यानी कि फोर को निकाल रहा हूँ, तो टू बाहर अंदर ले जाने पर ये फोर बनेगा, फोर इंटू क्या होगा ये सिक्स होगा, ठीक है। अब हम लोग को ऐसा नंबर चाहिए, दो ऐसा नंबर चाहिए कि मल्टीप्लाई करने पर आपका सिक्स आना चाहिए और जोड़ने पर फाइव आना चाहिए, तो नंबर क्या होगा थ्री और टू, ठीक है ना। तो आंसर क्या बनेगा root three plus root two इस क्वेश्चन का। बात आई समझ में, यानी कि ये जो नंबर दिख रहा है ये root two, root three plus root two का होल स्क्वायर है और स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगा, तो आंसर क्या बचेगा root three plus root two ही बचेगा। बात क्लियर है ना। चलिए अब इसको बेस मानते हुए हम लोग वो सारे क्वेश्चंस करने की कोशिश करेंगे जो एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है ना। चलिए देखिए इस क्वेश्चन को, अब इसको खुद से एक बार सिंप्लीफाई करने की कोशिश कीजिए, क्वेश्चंस बहुत ही बढ़िया है। अब देखिए हम लोग क्या करते, मैंने आप लोग को उस दिन सिखाया था रैशनलाइजिंग फैक्टर क्या होता है, ठीक है ना। बस रैशनलाइज करना है, तो रैशनलाइज करने पर देखिए ये तो बन जाएगा आपका root five plus root three, ठीक ना। यदि इस माइनस वाले को मैं ऊपर लेके जाऊं तो ये भी ये प्लस बन जाएगा और root five plus root रूट थ्री का ये होल स्क्वायर बन जाएगा। और नीचे क्या बनेगा देखिए, डिफरेंस लिखना है, फाइव माइनस थ्री का डिफरेंस क्या होगा टू, और ऊपर है हम लोग के पास में क्या होल स्क्वायर। बात आई समझ में? मैंने डायरेक्टली यहाँ पर रेशनलाइज किया है, यदि आप लोग को समझ में नहीं आया तो इसके आगे वाले वीडियो को आप लोग एक बार देख लेना, आप लोग को समझ में आ जाएगा, ठीक है ना। इसी प्रकार से देखिए यहाँ पर क्या होगा, यदि मैं नीचे वाले को रेशनलाइज कर दूँ तो ये बन जाएगा आपका root five minus root three का होल स्क्वायर, और नीचे बनेगा यहाँ पर टू ही रहेगा ये, ठीक है ना, और ऊपर में लिखा हुआ है क्या होल स्क्वायर। बात क्लियर है? चलिए अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं, तो ये ए और ये b, a plus b whole square, तो फॉर्मूला हम लोग को लगाना आता है a square plus b square, यानी कि फाइव प्लस थ्री कितना होगा ये eight, a square plus b square यानी कि five plus three eight plus two a b, two a b मतलब root five into root three root fifteen. देखिए कितना आसान है, ये डिवाइडेड बाई क्या होगा टू होगा, बात क्लियर, और ऊपर में हम लोग के पास में स्क्वायर, ठीक है ना, प्लस इसको देखिए यहाँ पर a square a minus b whole square है, a minus b whole square means a square plus b square, ये भी आ जाएगा आपका रूट फाइव को, रूट फाइव का स्क्वायर फाइव, रूट थ्री का square three, five plus three eight minus two root fifteen आ जाएगा, ये माइनस में होगा लेकिन, ठीक है ना, और नीचे क्या आएगा ये तो टू ही है, अब इसका होल स्क्वायर बनेगा, ठीक। चलिए पहले इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। देखिए यदि मैं इससे इसको कैंसिल कर दूँ तो ये दो से एक बार, दो से ये कितनी बार चार बार, तो हम लोग के पास में आएगा ये फोर प्लस रूट फिफ्टीन, क्या आएगा रूट फिफ्टीन, और ये क्या बनेगा आपका होल स्क्वायर, ठीक है, प्लस इससे यदि मैं इसको सिंप्लीफाई करूँ तो ये बन जाएगा आपका रूट फोर माइनस ये और ये कैंसिल हो जाएगा रूट फिफ्टीन, बात क्लियर है, और ये हो जाएगा आपका होल स्क्वायर, ठीक है। अब इसको सिंप्लीफाई करना है। अब देखिए यदि मैं इस फोर को ना थोड़ी देर के लिए ए मानता हूँ, देखिए हम लोग को आइडेंटिटी का यूज़ कैसे करना है मैं यहाँ पर बता रहा हूँ। ये ए होता और ये जो रूट फिफ्टीन दिख रहा है ना ये बी होता, तो आप लोग ना फॉर्मूला फॉर्मूला भी आप लोग को पता होना चाहिए। देखिए ये आपका ए बन जाएगा, ये ए प्लस बी, ऐसे तो आप लोग इसको सिंप्लीफाई भी करके कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर बता रहा हूँ आइडेंटिटी का यूज कैसे कर रहा है। देखिए ये बन जाएगा आपका A plus B whole square plus, ठीक है ना, A minus B whole square. अब ये फॉर्मूला पता है ना सबको, ये फॉर्मूला है आपका two A square plus B square है, ठीक है ना, two A square plus B square है। अब बस इस ये आइडेंटिटी आप लोग को पता होता तो आप लोग डायरेक्टली कर दे। देखिए टू ए स्क्वायर मतलब होगा आपका ए मतलब ये फोर, फोर का स्क्वायर कितना होगा सिक्सटीन, ठीक है ना। अब बी स्क्वायर देखिए रूट फिफ्टीन का स्क्वायर कितना होगा ये फिफ्टीन, बताइए सिक्सटीन प्लस फिफ्टीन कितना होगा थर्टी वन, ये आपका two into thirty one sixty two के बराबर आएगा। किसके बराबर, सिक्सटी टू के बराबर आएगा। चलिए बात आई समझ में, तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर बी। क्लियर। चलिए आगे बढ़ते देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
क्वेश्चंस बहुत ही सिंपल है, दिखने में थोड़ा सा डिफिकल्ट दिख रहा है और ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट भी है, हो सकता है ये RRB NTPC में पूछा जाए आगे जाके ये क्वेश्चन। देखिए हम लोग को क्या करना है, पहले इसको सिंप्लीफाई करते जाता है जाते हैं, ठीक है ना। अब देखिए इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो ये हम लोग के पास है फाइव रूट थ्री, बात क्लियर। चलिए अब ये हम लोग के पास में रूट ट्वेल्व को हम लोग लिख सकते हैं टू रूट थ्री के फॉर्म में, और ये मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता दिया है। और two root three into two ये हो जाएगा आपका फोर रूट थ्री, क्या बनेगा फोर रूट थ्री, ठीक है ना। माइनस रूट थर्टी टू को हम लोग लिख, लिख सकते हैं फोर रूट टू के फॉर्म में, फोर रूट टू। ये सारा चीज़ मैंने आप लोगों को इसके आगे वाले वीडियो में बता दिया है। रूट फिफ्टी का मतलब होता है ये फाइव रूट टू, ठीक है ना। चलिए इसको सिंप्लीफाई करते हैं। तो सिंप्लीफाई करने पर देखिए थ्री रूट सिक्स तो एज इट इज रहेगा ऊपर में, नीचे देखिए ये फाइव रूट थ्री है माइनस फोर रूट थ्री, ये तो बनेगा आपका थ्री रूट थ्री, क्लियर है ना। अब देखिए ये फाइव रूट टू में फोर रूट टू को माइनस करने पर ये केवल बन जाएगा आपका रूट टू, बात क्लियर है। चलिए अब देखिए इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं ना, यहाँ पर देखिए आप लोग को ना थोड़ा सा लॉजिक लगाना है। देखिए यहाँ पर इस रूट थ्री को ना हम लोग इस प्रकार से लिख सकते हैं, root three into root three के फॉर्म में। मैं ऐसा क्यों लग रहा, लिख रहा हूँ अभी थोड़ी देर बाद में पता चल जाएगा। देखिए रूट सिक्स को हम लोग लिख सकते हैं root three into root two के फॉर्म में। बस मैं आप लोग को ना यहाँ से कॉमन निकालने के लिए तरीका बता रहा हूँ। देखिए इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ ना, root three into root three three बन जाएगा और root three into root two root six बन जाएगा। अब मैंने ऐसा क्यों किया कि जल्दी क्वेश्चन को जल्दी सिंप्लीफाई करना, नहीं तो फिर यहाँ पर रेशनलाइज करना पड़ेगा। ये बन जाएगा आपका रूट टू, ठीक है ना। मैं यहाँ पर रेशनलाइज नहीं करवाना चाहता आप लोग को। देखिए यहाँ से यदि मैं रूट थ्री को कॉमन ले लूँ तो रूट थ्री को कॉमन लेने पर ऊपर में क्या बचेगा बोलने से सर जी ऊपर में बचेगा आपका root three plus root two, क्या बचेगा root three plus root two, ठीक है ना। अब देखिए नीचे क्या है, नीचे भी तो वही है ना, root three plus root two ये। चलिए अब देखिए इससे ये तो कैंसिल हो जाएगा और बचेगा हम लोग के पास में केवल रूट थ्री, और यही इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। बात आई समझ में, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन। अब देखिए मैंने थोड़ी देर आगे आप लोग को ये वाला सिस्टम बताया था कि इसको सिंप्लीफाई कैसे करना होता है, ठीक है। Root two minus root seven root over root seven minus two root ten लिखा हुआ है, इसको सिंप्लीफाई करते हैं। सबसे पहले तो हम लोग इसको सिंप्लीफाई करते हैं, इसको कैसे लिखा जाता है देखिए, ठीक है ना। ये हम लोग के पास में seven minus two root ten, ठीक। चलिए इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो देखिए हम लोग के पास में क्या आएगा। हम लोग दो नंबर ऐसे लेंगे जिसको जोड़ने पर क्या, मतलब मल्टीप्लाई करने पर क्या आना चाहिए, टेन आना चाहिए, और ठीक है ना जोड़ने पर क्या आना चाहिए, सेवन आना चाहिए। तो हम लोग के पास में टू और फाइव रहेगा। तो अब देखिए इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो ये रूट टू माइनस अंदर में क्या रहेगा बोलने से सर जी ये तो होगा आपका root two minus root five का होल स्क्वायर है। बात क्लियर है ना, रूट फाइव का होल स्क्वायर है और स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगा देखिए, ठीक है। तो यही हम लोग के पास में होगा रिजल्ट। देखिए रूट टू इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो देखिए ये माइनस और माइनस क्या हो जाएगा प्लस, बचेगा क्या रूट फाइव। बात क्लियर है, इससे ये कैंसिल हो जाएगा और हम लोग के पास में केवल आंसर बचेगा क्या रूट फाइव, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
क्वेश्चन नंबर एट को देखिए, बहुत ही सिंपल है, बस इसको सिंप्लीफाई करना आना चाहिए आप लोग को। देखिए मैं आप लोग को सिखा देता हूँ कि ये जो एक्स है ना, पहले तो एक बार आप लोग ना खुद से करने की कोशिश कीजिए। ये जो रूट ट्वेंटी फोर दिख रहा है ना, ये मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता दिया है। देखिए आप लोगों को क्या करना है, फोर इंटू सिक्स के फॉर्म में लिखना है इसको। फोर का मतलब होता है टू, यानी कि टू रूट क्या बनेगा, ये सिक्स बनेगा। बात क्लियर है। चलिए इसको देखते हैं। यहाँ पर देखिए रूट सेवेंटी फाइव का मतलब होता है फाइव रूट थ्री, ठीक है ना, और रूट फिफ्टी का मतलब होता है ये फाइव रूट टू है। बात क्लियर है यहाँ तक, ये फाइव रूट टू है। चलिए अब यदि मैं इसको इधर लेके जाऊं और वन के साथ में मल्टीप्लाई कर दूं तो ये बन जाएगा आपका देखिए इक्वल टू में रूट सेवेंटी फाइव का मतलब होगा ये फाइव रूट थ्री और माइनस क्या बनेगा ये फाइव रूट टू। क्या बात क्लियर है यहाँ तक। चलिए अब देखिए यहाँ से मैं फाइव को कॉमन निकाल सकता हूँ और यहाँ से भी मैं फाइव को कॉमन निकाल सकता हूँ। तो हम लोग के पास में यहाँ पर तो बनेगा x is equal x minus two root six. तो यदि मैं यहाँ से फाइव का कॉमन निकाल लूँ तो अंदर में बचेगा क्या, root three plus root two. बात क्लियर है। अब यहाँ से मैंने फाइव को कॉमन निकाला तो यहाँ पर बचेगा क्या, root three minus root two, ठीक है ना। अब देखिए फाइव और फाइव तो कैंसिल हो जाएगा। अब थोड़ा एक स्टेप आगे बढ़ के यदि मैं आप लोग को दिखाना चाहूँ तो मैं यहीं पर भी कर सकता था इस क्वेश्चन को। देखिए टू रूट सिक्स को ऐसे लिखा मैंने और मैंने ना इसको ऐसे लिख दिया। देखिए ये root three minus root two है, ठीक है ना, root three minus root two है। मैंने इसको नीचे ला दिया। देखिए ये root three plus root two को नीचे ला लिया, ला दिया इस प्रकार से, root three plus root two. बस रेशनलाइजेशन का खेल है यहाँ पर, कुछ भी नहीं। Root three plus root two है, ठीक है, ये root three plus root two है। अब देखिए यदि मैं इसको रेशनलाइज कर दूँ ना तो इसको रेशनलाइज करने पर क्या बनेगा आप खुद बताइए। इसको रेशनलाइज करने पर ना ये a minus b whole square बन जाएगा, यानी कि ये बन जाएगा आपका root three minus root two का होल स्क्वायर बनेगा। बनेगा या नहीं बनेगा बताइए, क्योंकि ये प्लस है, ऊपर ले जाने पर माइनस बनेगा और minus root three minus two into root three minus two root three minus two का क्या बन जाएगा ये होल स्क्वायर। और नीचे क्या बनेगा बोले सर जी, नीचे दोनों का अंतर कितना है, एक। तो अब देखिए कुछ भी नहीं है, सॉल्व करना है, बस इसको सिंप्लीफाई करना है। टू रूट सिक्स है ना। अब देखिए यदि मैं इसको सिंप्लीफाई करूँ a minus b whole square के फॉर्म में तो ये a square plus b square यानी कि ये बन जाएगा आपका three plus two a square plus b square, ये बन जाएगा आपका five minus two a b, two a b का मतलब होगा root three into root two, ये आपका बन जाएगा रूट सिक्स। बात क्लियर है। अब देखिए ये भी minus root two root six है और ये भी माइनस टू रूट सिक्स है, ये तो कैंसिल हो जाएगा। तो हम लोग के पास में एक्स बराबर क्या बचेगा, फाइव, जो कि इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। बात आई समझ में, यानी कि केवल फाइव इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन इसी प्रकार से। अब क्वेश्चंस देखिए, घबराना नहीं है, क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है, इस प्रकार के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं। देखिए ये तो हम लोग के पास में four plus three root three, नेक्स्ट नीचे देखिए, इसको सिंप्लीफाई करना और इसको सिंप्लीफाई करना मैंने आप लोगों को बता चुका हूँ। देखिए फोर को हम लोग को यहाँ पर चाहिए टू, और टू हम लोग ना यहाँ से यहाँ पर जो फोर था उसका टू अंदर लेके जाएंगे तो ये फोर थ्री जो कितना होगा ट्वेल्व। यानी कि हम लोग को अब क्या चाहिए, हम लोग को एक ऐसा नंबर चाहिए कि जोड़ने, जोड़ने पर आना चाहिए सेवन और मल्टीप्लाई करने पर बारह आना चाहिए, ठीक है। तो वो नंबर हो गया क्या, फोर और थ्री। बात आई समझ में? यानी कि जो नम स्क्वायर रूट बनेगा इसका वो क्या बनेगा, root four plus root three का होल स्क्वायर है। इसका मतलब ये क्या बनेगा, टू प्लस रूट थ्री। बात आई समझ में? जो इस क्वेश्चन का यदि क्वेश्चन केवल इतना होता तो ये टू रूट थ्री बन जाता, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बना नीचे में देखिए, नीचे में बना आपका टू प्लस रूट थ्री। बात क्लियर है? चलिए हम लोग के पास में यहाँ पर लिखा हुआ है बराबर ए स्क्वायर रूट बी है, ठीक है ना, प्लस स्क्वायर रूट बी। अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो सिंप्लीफाई करने पर देखिए, सिंप्लीफाई करने पर क्या होगा बोलने से आपका ना, इसको हम लोग रैशनलाइज करेंगे। इसको रैशनलाइज करने पर देखिए ये तो बन जाएगा four plus three root three as it is रहेगा, ठीक है। अब इसको रैशनलाइज करने पर क्या बनेगा, देखिए ये टू माइनस क्या बन जाएगा, रूट थ्री बन जाएगा, टू माइनस रूट थ्री। बात क्लियर है? अब देखिए नीचे क्या बनेगा बोलने से, नीचे भी हम लोग टू माइनस रूट थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे, क्योंकि हम लोगों ने ऊपर से ऊपर पर ऊपर क्या ले गया था टू माइनस रूट थ्री, तो नीचे भी हम लोग को क्या करना पड़ेगा, सेम ही करना पड़ेगा। तो नीचे देखिए टू का स्क्वायर फोर, रूट थ्री का square three, four minus three one, मतलब नहीं है लिखने का। तो हम लोग क्या करेंगे, अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे। फोर इंटू टू क्या होगा, ये एट होगा, minus four into root three four root three, ठीक है ना, four into root three four root three. बात क्लियर। नेक्स्ट अब देखिए इसको, तो three root three into two ये बन जाएगा आपका सिक्स रूट थ्री। अब यहाँ पर प्लस, यहाँ पर माइनस, तो ये plus minus minus, three root three into three, तो ये आपका root three into root three three, three three जो नाइन इज इक्वल टू क्या होगा, A plus root over B, ठीक है ना। अब हम लोग क्या करेंगे पता है, हम लोग बस वेरीफाई करेंगे, यानी कि कंपैरिजन करेंगे तो आंसर आ जाएगा। देखिए ये एट है और ये माइनस नाइन है, तो ये आपका माइनस वन। अब इधर में देखिए ये plus six root three minus four root three, तो ये बन जाएगा आपका टू रूट थ्री। बात आई समझ में? अब देखिए ये है हम लोग के पास में ए प्लस रूट बी। बस हम लोग यहाँ पर ना अब कंपैरिजन करने वाले, देखिए इसको, इसका कंपैरिजन हम लोग इसके साथ में करेंगे और ए का कंपैरिजन आगे वाले के साथ में करेंगे। तो ए का जो वैल्यू आया वो माइनस वन के बराबर आया, बात आई समझ में। रूट बी देखिए, रूट बी जो है ना, रूट बी वो किसके बराबर है, ठीक है ना, टू रूट थ्री के बराबर है, टू रूट थ्री के बराबर है। बात क्लियर है ना। देखिए बी को, अब इसको हम लोग क्या करेंगे, हम लोग दोनों तरफ से ना दोनों को स्क्वायर कर देंगे, ठीक है ना। स्क्वायर करने पर क्या आएगा, ये बी आ जाएगा और टू का स्क्वायर फोर, रूट थ्री का स्क्वायर थ्री, तो फोर थ्री जो क्या होगा ट्वेल्व होगा। तो हम लोग को यहाँ से बी का जो वैल्यू मिला ना वो किसके बराबर मिला, ट्वेल्व के बराबर मिला। हम लोग हम लोग को क्या निकालना है, देखिए अब हम लोग को निकालना है यहाँ पर बी माइनस ए, यानी कि हम लोग को निकालना है बी माइनस ए, ठीक है, बी माइनस ए। बी बराबर है हम लोग को पता है ये तो ट्वेल्व के बराबर आया, माइनस ए बराबर देखिए ए बराबर है आपका माइनस वन, ठीक है ना, माइनस वन। अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या आएगा बताइए, ये तो होगा आपका ट्वेल्व और ये माइनस और माइनस ये बन जाएगा आपका प्लस वन, ठीक है। तो ट्वेल्व प्लस वन क्या होगा थर्टीन। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आएगा वो आएगा आपका थर्टीन, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन बहुत ही इंपॉर्टेंट, देखिए ऐसा क्वेश्चन ना एग्जाम में पूछा जाता है, बस आप लोगों को ना इसको सिंप्लीफाई करना है। बताइए अब ये रूट फोर्टी है ना, हम लोग इसको इस प्रकार से लिखेंगे। देखिए हम लोग को ना ये करना है सिंप्लीफाई, ध्यान से देखना है इसको, ये ट्वेल्व है माइनस हम लोग को चाहिए यहाँ पर टू ए बी, हम लोग इस रूट फोर्टी को ना इस प्रकार से ब्रेक करेंगे, यानी कि हम लोग को बाहर चाहिए टू, तो इसको हम लोग लिखेंगे इस प्रकार से फोर रूट थर्टी फाइव के फॉर्म में, क्योंकि हम लोग को पता है कि रूट फोर का मतलब होता है टू, तो ये बन जाएगा आपका टू रूट थर्टी फाइव। बात क्लियर है ना, क्या हम लोग इस प्रकार से लिख सकते हैं इसको रूट ओवर वन फोर्टी को। चलिए बहुत बढ़िया, और फिर वो उसी फॉर्म में आ जाएगा जो हम लोग सीख चुके हैं ऑलरेडी, ठीक है ना। अब ये जो देखिए root over eight into sorry eight minus क्या है रूट सिक्सटी है ना, हम लोग इसको इस प्रकार से ब्रेक करेंगे। बताइए इस रूट सिक्सटी को हम लोग लिखेंगे फोर इंटू फाइव के फॉर्म में। क्या मैं इस पर, इसको इस प्रकार से लिख सकता हूँ? आप ये हो रहा आपका root eight, eight minus root four का मतलब होता है टू रूट, ये बन जाएगा आपका फाइव। बात क्लियर है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट, हम लोग के पास में रूट ओवर एट्टी फोर, देखिए इस एट्टी फोर से ना हम लोग यहाँ पर फोर को बाहर करेंगे, क्योंकि फोर को बाहर करने पर बाहर में क्या बनेगा आपका टू बन जाएगा, ठीक है। चलिए देखिए ये बन जाएगा आपका इस प्रकार से, ये तो टेन ही रहेगा और टू को मैंने बाहर लाया तो बन जाएगा आपका ये two root two under root twenty one बन जाएगा। क्या बन जाएगा two under root twenty one, ठीक है ना, ये बन जाएगा आपका ट्वेंटी वन। चलिए अब इसको सिंप्लीफाई करना है। देखिए सबसे पहले तो हम लोग यहाँ से इस स्क्वायर रूट को हटाने की कोशिश करेंगे। तो मैंने थोड़ी देर आगे बताया था, अब ये तो मैंने ऑलरेडी करा दिया आप लोग को कि 12 minus two root thirty five का मतलब होता है, देखिए हम लोग दो नंबर लेंगे जिसको मल्टीप्लाई करने पर थर्टी फाइव आना चाहिए और जोड़ने पर क्या आना चाहिए, जोड़ने पर आना चाहिए आपका ट्वेल्व, ठीक है। तो सेवन और फाइव होगा, तो सेवन और फाइव, तो इसका मतलब यहाँ पर क्या आएगा root seven minus root five, ये जो होगा ये root seven minus root five का होल स्क्वायर है, ठीक है। नेक्स्ट इसको देखिए, अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो वन तो ऊपर रहेगा ही रहेगा, और यहाँ पर देखिए नीचे क्या हम लोग के पास में नीचे हम लोग के पास में वन फोर्टी मतलब ये थर्टी फाइव होगा, ठीक है। तो थर्टी फाइव, और सॉरी ये सिक्सटी है ना, फोर फिफ्टीन है, ये आपका फिफ्टीन रहेगा, ये fifteen means five into three, five into three fifteen, और फाइव प्लस थ्री क्या होगा एट। बात आई समझ में? तो ये बन जाएगा आपका root five minus root three का होल स्क्वायर। चलिए यहाँ तक तो बात क्लियर है। नेक्स्ट इसी प्रकार से इसको देखिए, ये टू है और नीचे आएगा हम लोग के पास में बताइए क्या, seven into three twenty one, seven plus three ten, तो आंसर आ जाएगा आपका root seven plus root three का ये होल स्क्वायर होगा। बात क्लियर है ना? बस अब इसको रेशनलाइज करेंगे, आंसर आ जाएगा। देखिए रेशनलाइज करेंगे तो ये बन जाएगा आपका root seven minus root five, root seven minus root five नहीं, ये root seven plus root five होगा क्योंकि साइन चेंज हो जाएगा रेशनलाइज करने पर। और नीचे क्या बनेगा, दोनों का अंतर कितना है दो माइनस, ठीक इसी प्रकार से देखिए इसको रेशनलाइज करने पर ये रूट फाइव, ये plus root three, sign change, ठीक। नेक्स्ट नीचे क्या बनेगा, ये भी दो बनेगा, दोनों का अंतर कितना है तो रेशनलाइज करना तो मैंने आप लोग को बता दिया है कैसे करना है। ये टू, ठीक, इसको ऊपर ले जाएंगे तो ये रूट सेवन, ये minus root three, minus root three, ठीक है ना। और नीचे क्या बनेगा, दोनों का अंतर कितना है चार। अब देखिए इससे ये कैंसिल करेंगे तो कितनी बार जाएगा, दो बार। अब देखिए नीचे आप लोग का जो एलसीएम होगा ना, वो एलसीएम तो आपका केवल दो ही रहने वाला है। अब ऊपर में हम लोग सीधा इसको ब्रेक कर देंगे और चेक करेंगे कि आंसर कितना आने वाला है। Root seven plus root five minus root five, ये माइनस और प्लस ये हो जाएगा आपका माइनस रूट थ्री, माइनस देखिए रूट सेवन, ये माइनस और ये माइनस क्या हो जाएगा आपका प्लस रूट थ्री। बात क्लियर है? चलिए अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं। देखिए ये और ये cancel, plus root seven minus root seven cancel, plus root five minus root five cancel, तो आंसर आपका किसके बराबर आएगा, जीरो के बराबर आएगा। बात क्लियर है ना, किसके बराबर आएगा, जीरो के बराबर, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है ना। चलिए लिखते नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है नेक्स्ट क्वेश्चन। अब और ये आज के सेशन का अंतिम क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में ऐसा पूछा जाता है, चाहे वो कोई भी एग्जाम हो, स्टेट लेवल का हो या सेंट्रल लेवल का एग्जाम हो, ठीक है ना। चलिए पहले इसको सिंप्लीफाई करते हैं। देखिए ये जो इलेवन लिखा है ना यहाँ पर, eleven plus two root thirty, तो हम लोग थर्टी को सबसे पहले ब्रेक करेंगे इस प्रकार से कि मल्टीप्लाई करने पर आना चाहिए थर्टी और जोड़ने पर क्या आना चाहिए, इलेवन आना चाहिए, तो सिक्स इंटू फाइव हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का जो बनेगा ये root six plus root five का होल स्क्वायर बनेगा। क्या बनेगा, root six plus root five का होल स्क्वायर, ठीक है। और हम लोग को पता है स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगा, इसलिए मैं इतना नहीं बोल रहा हूँ। देखिए नेक्स्ट नीचे भी क्या बनेगा, नीचे भी तो सेम ही नंबर है, तो ये बनेगा आपका root six plus root five, बात क्लियर है ना? मैंने यहाँ से डायरेक्टली स्क्वायर रूट को हटा दिया है। अब बताइए ये root six plus root five तो एज इट इज़ रहेगा, ठीक है ना, root six plus root five as it is रहेगा और माइनस इसको यदि मैं रैशनलाइज कर दूं तो ये ऊपर जाके बनेगा root six minus root five. क्या बात क्लियर है यहाँ तक? Root six minus root five. अब नीचे देखिए दोनों का अंतर कितना होगा, सिक्स और फाइव का अंतर एक, क्योंकि A square minus B square बनेगा तो यहाँ पर अंतर तो सिक्स रूट ओवर सिक्स का square, root six root plus root six और रूट फाइव का जो स्क्वायर होगा वो सिक्स और फाइव होगा, डिफरेंस रहेगा वन। तो आप देखिए इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आपका आ जाएगा root six plus root five. अब देखिए ब्रैकेट को ओपन करना है, ये रूट सिक्स, ये माइनस और ये माइनस आपका बन जाएगा प्लस, तो ये रूट फाइव। तो देखिए रूट सिक्स से root six cancel, root five plus root five ये टू रूट फाइव आ जाएगा। तो आपका जो क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा टू रूट फाइव, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। तो यहीं तक था आज के सेशंस, आज का सेशंस, ठीक है ना। अब यहीं पर हम लोग क्लास को एंड करते हैं। और एक चीज़, यदि आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्त, दोस्तों के साथ में वीडियो को शेयर भी करना, साथ साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, ठीक है ना। और हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में और इसी प्रकार के अच्छे अच्छे क्वेश्चनों के साथ में सिंप्लीफिकेशंस में स्क्वायर रूट के वो सारे क्वेश्चंस को मैं डिस्कस करने की कोशिश करूंगा जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है ना। चलिए रखते हैं हम लोग, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.